संग्रहाले की कलियारों सी समर्द दुस्सा हित्य कौन तुम रूप सी कौन व्योम से उतर रही चुपचाप चिपे निजमाया में छवी आप सुनहला फैला केश कलाप मंत्र मधुर म्रदू मौन संध्या पर यी कविता है छायावादी युग के एक प्रमुख कवी सुमित्रानंदन पंत की पंतची का वास्तविक नाम गोसाईदत था उन्होंने अपना नाम बदल कर सुमित्रानंदन कर लिया उन्होंने अल्मूडा, काशी और इलाबाद से पढ़ाई की प्राकरतिक सौंदरे से पूर्ण उनकी एक कविता पूर्ब और पश्चिम सागर तक भूके मान दंड सा विस्त्रित उत्तर दिश में दिब्वी हमालाई गिरियों का अधिपति है शोभित रत्नों के आकर हिम गिर की हिम से हुई न शोभा कुन्ठित किरुणों में कलंक सा छिपता गुन समूह में अउगुन किंचित गैरिक पीत धात श्रिंगों से वह रंगता घन खंडों को जब अपसरियां मंदन करती हैं असमई संध्या के भ्रहम से तब गज शुन्डों पर लाल बिंदु से अंकित जिन पर लगते अक्षर विद्याधर सुन्दरियां लिखती प्रेम पत्र का भोज पत्र पर गुहा मुखों से उठकर मारुत करता वेन रंद्र सब सस्वर साथ दे रहा जों गीतों का गाते जिसे तार स्वर किन्नर जब मस्तक खुजलाते हैं गज देवदार से संघर्शन रत उनसे बहकर क्षीर सुरभिमाई कर देता शिखरों को सुरुभेत शिनी भूत हिम पत्पर जिनकी एडी अंगुलियां उद्वेजित दुर्वः शोन पयोधर से वे किन्नरियां चलती मन्थर नत दिवाभीत साथ आश्रई पाता रविसे दूर गुहा में घनतम शर्णागत खुत्रों को ममता देते हैं महान सज्जनस मनुशत्व का तत्व सिखाता निश्चित हम को गांधी वाद सामोहीक जीवन विकास की सामययोजना है अविवाद गांधी वाद पर उनकी कविता गांधी जी द्वारा अंग्रेजी विद्याले और महाविद्याले के बहिशकार के आवाहन पर पंत जी ने महाविद्याले छोड़ दिया 1919 में सत्याग्रह से प्रभावित होकर वो स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़ गए हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी और बांगला को उन्होंने स्वयम पढ़ा वैभव शाली संस्कृतिक विरासत दर्शाती उनकी कविता की पावन मध्य युगों से रहा उपेक्षित भूजीवन मूल्यों का वितरक लोग पुरुष पहचान गए थे प्रथन ब्रिष्टि में भारत का मुख बहते भौतिक युग प्रवाह में मिले न जनहित स्वे शांति सुख रक्तनेत्र पश्चिम में उनको दिखा भग्वि प्रासाग विभव का पशवल के भुजदंड पर खा जो निवास था युगदानों का प्रथम युद्ध के खर तांडव से जन्भू अंतर था मर्माहत भव सेवाहित लियाधीर ने सत्य अहिंसा का पवित्र ग्रत पशवल से हो मनुझ पराजित सहन सका युगमानव का मन विश्व मुक्तिहित छेडा निर्भई देश मुक्तिका वह नई ठिक्रन 1938 में उन्होंने मासिक पत्रिका रुपाब का संपादन किया पंतची आकाश वानी में मुख्य निर्माता और परामश दाता रहे 1948 में उनका कविता संकलन चिदांबरा प्रकाशत हुआ जिसके लिए वर्ष 1968 में उन्हें भारतिये ज्यान पीच पुरसकार मिला हिमाले को महिमा मंदित करती एक कविता हिमगिर हीर किरीट तपोज्वल रतना कर जल धोत चरन तल बिंधि मेखला सरित हार चल बंदे भारत मातरम दक्षिन भू मलयज रज सुर्भित पश्चिम प्रचुर मधुर फल शोभित प्राची श्यामल शश्य भारस्मित बंदे भारत मातरम शैशव था जग का तम में लिपटे जन बानी हीन मुदे थे मन के लोचन वेद गान रत रहते गंगा तट पर उन मेशितूर ज्यान नयन रिशि मुनिगन बंदे भारत मातरम उनकी कविता लहरों का गीत सुन मधुर मरुत मुरली की ध्वनी ग्रिपुलन नांध सुख से विहल हम हुलस नृत्य करती हिल हिल खस खस पढ़ता उरसे अंचल चिर जन्म मरण को हस हस कर हम आलिंगन करती पलपल फिर फिर असीम से उठ उठ कर फिर फिर उसमें हो हो ओजल प्रकृती का मानवी करण छायावादी कावि की एक विशेष्टा है चांदनी, बादल, छाया, जोच्सना, किरण ऐसी अनेक कविताएं उन्होंने लिखी उनकी कुछ का विकृतिया हैं ग्रिंथी, गुंजन, ग्राम्या, युगांद, सत्यकाम, स्वर्ण किरण, स्वर्ण धूली, उच्छवास, तारापंद और अन्य भारत भूमी को अर्पित एक सरल कविता भारत के जेतना श्रिंग पर ध्यान मौन रव परंपुरोष वह मृत्य कर रहे स्रजन हर्ष की विस्मृति मैलाई जिनके अतिचेतन प्रकाश से शोगा सुष्मा की सहस्र दीपित मरीचियां आभा की आभाएं चाया की चायाएं दिशा काल में फूट रहीं शत सुर्धनुओं के रंगों की आलोक क्रांति से द्रिष्ट चकित कर जर जर परते सतत सत्षिव सुन्दरून से महाकाल और महादिशा को जेतनता से मुग्द चमत कृत कर रोमांचित दिव्विभव से धराके भूतों के इस तमस क्षेत्र में जीवंत्रिष्णा प्रांक्षुधा और मनोदाह से क्षुप्त दध जर जर जनगन चीतकार कर रहे घ्रांदेश पर्धा से पीड़ वनपश्वां से बिखर गया मानव का मन अनुवी क्षनपच से बहिर जगत में स्थूर भूत विज्ञान से भनित अंतर द्रिष्टि विहीन मनुझ निज अंतर जक्त की बैभव से अनिभिग्य रिदय से शून रिक्त है आज आत्म घातीव अपने ही हाथों से महाजात का महामरन निर्मान कर रहा भौतिक रासायने चमतकारों से अगने तरक नियंत्रित यांत्रिकता के पदप्रहार से ध्वस्त हो रहे अंतर मन के सूक्ष्म संगठन सत्यों के आदर्शों के भावों स्वप्नों के स्रद्धा विश्वासों के संयम तप साधन के मनुश्यत निर्भर है जिन जोतिस तंभों पर ऐसे मरोन नुखजग को कहता मेरा मन और कौन दे सकता लव जीवन हाश्वाशन शांति त्रिप्त निज अंतर जीवन के प्रवाह से भारत के अतिरिकत आज जो शाश्वत अक्षर अंतर आईश्वरियों का इश्वर है बसधापर कहता मेरा मन भारत ही के मंगल में भू मंगल जन मंगल देवों का मंगल है देव आप आशीर बाद दें जन भारत को पपिहों की यहपीन पुकार निर्जरों की भारी चरचर जींगुरों की जीनी जनकार घनों की गंभीर घार बिंदुओं की चंती चंकार दादुरों की वो दुहरे स्वर पंद जी के प्रारंभिक कावे संग्रह जैसे उच्छवास और पल्लव में सरल प्राकृतिक चित्रन है वहीं बाद के कावे संग्रह जैसे ग्राम्या और युगांत में प्रगदी शील विचारधारा दिखती है पंत जी योगी अर्विंद से प्रभावित हुए और ये नवजेतना उनके कावे संग्रह स्वर्ण किरन और स्वर्ण धूली में प्रतिबिम्बित हुई लोक तंत्र का सुन्दर स्वरूप दर्शाती एक कविता जाग रहा फिर मध्य युगों का निद्रिद भारत जाग रही फिर कर्म भून अंतह प्रकाश से अपने संग सोई धर्ती को चीतन करने जनहिताय निर्मान करे वह नव भूजीवन लोक तंत्र की सुद्र नीव रख राश्र एक के पर स्वर्ग जोती चुम्बी धर्सिर पर कलश सत्य का विचरन करे प्रजायुग अभिनव जन भारत में दूर दूर तक शिक्षा संस्कृत का प्रकाश भरे सुख भैबहु की स्वनिम किरणों से मंदित कर छार फूस के जीन घरोदों को युग युग से दैन्य अभिद्या के तमसे जू तरस्त ग्रस्त हैं आज लोकतांट्रिक भारत श्रम स्वेधिदान से भावसनात कर धर्ती के जन का विशन्न मुख सर्व प्रतम संदर्य प्रसन करे मानव को विविधमतों वादों प्रांतों में बिखरे जन को मनुष्यत्में बाध नवल भू स्वर्ग रचेवा जीवन का आश्वरी प्रेम आनंद उमालकर जन श्रम निष्टा से महिमा मूर्ति थों जिसमें जुद्ध दक्त जन भू पर व्यापक लोक तंत्र का नवा दर्श करे वह स्थापिट सर्व समनमित युग युग तक गावें भारत जन एक कंठो हो बंदे मातरम उनकी काविसंग्रय लोकायतन में जन जीवन की मनोहारी जहांकी है इस कृती के लिए उन्हें सोव्यत नहरूषांती पुरसकार मिला कला और बुढ़ा चांद के लिए 1960 में उन्हें साहित्य अकादमी पुरसकार मिला और 1961 में उन्हें पद्मभूशन सम्मान मिला पंत जी का शाश्वत संदेश था गा, कोकिला, संदेश सनातन मानव का परिचे मानवपन आत्मचेतना जगाती एक रचना उर्ज दृष्टी ही गहरे घुसकर सहज उतर सकती जनमन में मैं जीवन में सोचता रहा, खोजता रहा, कभी उर्ज मुख फिर अंतर मुख, कभी बहिर जग में भी बहा अब लगता मैं अपने ही को खोजता रहा व्यग्रिनिरंतर मेरा ही बहुमुख प्रसार था बाहर भीतर उपर मुझे आत्म विस्मृत कर तुमने इंगित किया तुम्हें खोजू में जड में जग में वन में मग में कट कुरूप में सुखद सुभग में चिंतन रत्मन वीता शैशव वीता योवन रुका नहीं में कहीं एक ख्षन बाहर भीतर जिया किया अविरत अन्वेशन सतत बोधपत में हो विखसेत होती रहे रिदय में तुम संचेत संग्योजित आया ऐसा भी तब शुभग्षन बिला गया सब उरका चिंतन शूट गई विश्मृति सहसा हो उठा आत्मचेतन मन मैं ही फैला था यग में मैं ही सिमट गया फिर अन्तह केंद्र स्थित बन अब अपनापन ही अपनापन मैं तुम याजग बिलग नहीं थे हुए एक ख्षन सदा एक ही रहे प्राणपन समरित्य साहित खंड में अभी आपने सुना पद्मभूशन कवी सुमित्रानंदन पंत को कंपियर्थी रेखा रानी लेखी का एवं निर्मात्री रंगोली श्रिवास्तव सब्सक्राणपन